Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बात करेंगे हम लोग वीडियो में bittorrent के कुछ नए अपडेट्स के बारे में। साथ ही साथ जैसा कि zebpay पर जो ट्रेडिंग सस्पेंड हुआ है तो वो प्रॉब्लम फ्रेंड्स अभी तक सॉल्व नहीं हुई, अभी तक ये प्रॉब्लम जो है बनी हुई है। तो फ्रेंड्स, मैं भी चाहता हूँ कि ये प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व हो जाए, आप सभी भी चाहते हैं, मुझे पता है, मैं इस पर काम भी कर रहा हूँ, अपने तरफ से पूरा ट्राई करता हूँ, बट मेरे हाथ में और आपके हाथ में अगर ऐसा होता तो अभी तक हम लोग इस प्रॉब्लम को मिलकर सॉल्व कर दिए रहते। बात है कि ये डिपेंड करता है zebpay के टीम पर ही कि कितना ज़्यादा टाइम और लगेगा उन्हें इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। तो फ्रेंड्स, उसी तरह से मेरे पास एक और रिस्पॉन्स है, जैसा कि बीच बीच में भी मैं आपको bittorrent के जो भी नए अपडेट्स आते हैं, साथ साथ zebpay वाला जो इशू चल रहा था उस पर मैं अपडेट कर रहा हूँ। तो फिर से मेरे पास एक रिस्पॉन्स है जिसे मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके, ताकि इसी तरह से सिर्फ bittorrent ही नहीं, अदर जो कर, करेंसी है, जो कॉइन है, उस पर भी जो मैं अपडेट देता हूँ ज़रूरी ज़रूरी, वो मिलते रहे आपको टाइम टू टाइम। सा-, साथ ही साथ मेरे चैनल पे आपको crypto से रिलेटेड जो भी मार्केट में न्यूज़ होती हैं बड़ी, उसे भी मैं कवर करता हूँ। तो चलो फ्रेंड्स, इस वाले रिस्पॉन्स की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि hi we understand this can be frustrating. तो फ्रेंड्स, फ्रस्ट्रेटिंग तो है ही, क्योंकि काफ़ी दिन हो चुका है और अभी तक इस पर कुछ हुआ नहीं, सिर्फ रिस्पॉन्स मिल रहा है, लेकिन अभी तक ये जो प्रॉब्लम थी इसे ठीक नहीं किया गया। तो वही इनका कहना है कि जैसे कि वो समझ सकते हैं कि ये जो है फ्रस्ट्रेटिंग है। उसके अलावा इन्होंने कहा कि we have shared all possible information about the suspension of BTTC trading. मतलब इनका कहना है कि जो bttc trading का जो सस्पेंशन है, इसके बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन पॉसिबल था, मतलब जिस जो देना शेयर करना, उन्होंने लगभग सबको शेयर किया है, मतलब पॉसिबल जो भी था। तो चलो फ्रेंड्स, उसके अलावा है कि, अ, trading have ensured that we maintain as much transparency as possible. तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि जितना ट्रांसपेरेंसी पॉसिबल हो सकता है इतना ये लोग मेंटेन भी करते हैं। फिर नीचे में अगर आए तो यहाँ पे है कि bttc trading was suspended, उसके बाद से क्या है फ्रेंड्स, एक मिनट पढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखो तो दो रिस्पॉन्स आया था। तो यहाँ पे है कि trading was suspended since there was an unexpected trading, और आगे वाला लाइन जो है दूसरे वाले में रिस्पॉन्स में है, तो उसे देखते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि बिहेवियर आइडेंटिफाइड। तो फ्रेंड्स इनका कहना है कि जो ट्रेडिंग सस्पेंड किया गया था, इनको कुछ अनएक्सपेक्टेड, मतलब उम्मीद से कुछ हट के कुछ ट्रेडिंग में सस्पिशियस, मतलब कुछ चीज़ जो एक्टिविटी थी इन्होंने नोटिस की थी। जैसे कि इन्होंने लिखा है बिहेवियर आइडेंटिफाइड, मतलब कुछ अटपटा सा बिहेवियर देखने को मिला था ट्रेडिंग में, जिस कारण से इन्होंने क्या किया कि इसको सस्पेंड किया। क्यों? तो आप सभी के फंड को प्रोटेक्ट करने के लिए और ये पता करने के लिए कि ये चीज़ क्या थी, कि मतलब अभी के टाइम पे तो आपको पता है हैक वगैरह बहुत सारी चीज़ होता है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि फ्रेंड्स कि ये हैक ही था, स्कैम ही था, जिससे बचाने के लिए आपके फंड को सेफ रखने के लिए इन्होंने सस्पेंड किया ट्रेडिंग। बट इनका ऐसा कहना है कि कुछ सस्पिशियस एक्टिविटी जो थी ट्रेडिंग में इन्होंने फाइंड किया, जिस कारण से इन्होंने सस्पेंड किया। तो चलो फ्रेंड्स थोड़ा सा जूम कर लेते हैं और यहाँ से आप पढ़ते हैं। तो फिर यहाँ पे है कि in order to protect our members fund we had to take this action. तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने बोला, क्योंकि मैं, मैं मुझे रिस्पॉन्स मिला तो मैं पढ़ा पढ़ चुका हूँ पहले भी।
तो इन्होंने उसी कारण से प्रोटेक्ट करने के लिए जो भी मेंबर्स के फंड है इन्होंने ये एक्शन ली। मतलब जो सस्पेंड हुआ है ना, जैसे कि सब कुछ रीडोनेशन प्लान वगैरह सब कुछ जब सही हुआ था तो उसके बाद ओपन हो गया था हर एक, हर एक चीज़, और देन जाके फिर सस्पेंड हुआ था। तो वही कहना है कि आप सभी के फंड को प्रोटेक्ट करने के लिए, आप सभी के भलाई के लिए इन्होंने ऐसा कदम उठाया। You can be assured that your fund are safe with us. फिर यहाँ पे कहना है कि आप मतलब निश्चिंत रहे, आपके जितने भी फंड है इनके साथ मतलब जो है सेफ है। Our team is working on this and we will surely keep you notified as soon as BTTC trading is enabled. फिर यहाँ पे ये वाली लाइन फ्रेंड्स देखो कि यहाँ पे कहना है कि इनके टीम जो है ना वो लगातार काम कर रहे हैं इस वाले इशू पे, और जिस जैसे ही मतलब आपका जो BTTC trading enable किया जाता है उसी तरह से मतलब जितना जल्दी किया जाएगा उतना ही जल्दी आपको नोटिफाई भी किया जाएगा, मतलब इन्फॉर्मेशन जो है ये प्रोवाइड कर दी जाएगी। जैसा कि पिछले वाले रिस्पॉन्स में भी मैंने बताया था कि आपको ये नहीं बताया जाएगा अभी कि चार दिन बाद या पाँच दिन बाद या इस डेट को आपका ट्रेडिंग ओपन होगा, लेकिन जैसे ओपन हो जाएगा तुरंत ये लोग इन्फॉर्म करेगा कि आपकी ट्रेडिंग जो है वो एनेबल कर दी गई है, आपका जो सस्पेंशन था वो हट गया, आप कीजिए ट्रेडिंग। तो फ्रेंड्स ये इन्फॉर्मेशन थी zebpay यूजर्स के लिए, तो आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो जरूर लाइक करना। अब चलते हैं जो भी नए अपडेट्स हैं उसे देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे एक अपडेट है, आपको यहाँ पे ट्वीट है, तो यहाँ पे है trading volume of B T T slash E T H surpasses two point three million dollar in twenty four hours. कहाँ पे? तो यूनिस्वैप पे। तो फ्रेंड्स ये एक बहुत ही बड़ी मतलब उपलब्धि बोल सकते हो या बहुत ही अच्छी बात है कि भाई इतना कम टाइम में इतना ज़्यादा का जो आ, मतलब वॉल्यूम है, ट्रेडिंग वॉल्यूम है, इतने अमाउंट का वो जो इन्होंने हिट किया। तो फ्रेंड्स और नीचे आते हैं थोड़ा सा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये वीकली रिपोर्ट है, जैसा कि हमेशा इस तरह के रिपोर्ट जो है वो शेयर करते हैं। तो ये रिपोर्ट में क्या है फ्रेंड्स, तो फिर से हमेशा की तरह बी टी एफ एस है जिसका V two point zero point two testnet है Kimura and B T F S dashboard V two are now live. और उसके अलावा फिर से यहाँ पे है कि official D live announce their creative live event to celebrate international creativity month. तो फ्रेंड्स ये इंटरेस्टिंग लगती है बहुत लोगों को, बहुत लोग मैक्सिमम लोग को नहीं लगती, क्योंकि इनका अपना रिपोर्ट वगैरह है, जो भी इनके फीचर्स हैं उसके बारे में, जो भी इनका परफॉर्मेंस रहा, क्या क्या हो रहा है छोटा मोटा सा। क्योंकि ज़रूरी नहीं फ्रेंड्स कि जो भी कॉइन्स हैं उनका डेली का डेली बड़ा बड़ा अपडेट ही आए। अगर डेली डेली अपडेट आती तो मैं ज़रूर पोस्ट करता, बट ऐसा नहीं है। मेन था वो zebpay का रिस्पॉन्स और छोटा मोटा सा अपडेट ही था, और कोई खास नहीं है, मुझे झूठ बोलने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो चलो फ्रेंड्स और नीचे देख लेते हैं, अगर एक दो अपडेट और निकल के आ जाए तो ठीक है, नहीं तो अभी फिलहाल bittorrent को लेकर कुछ खास अपडेट देखने को मार्केट में नहीं मिल रही है। तो फ्रेंड्स ये है लास्ट अपडेट लगभग, यहाँ पे है announcement on coming B T F S two point O mainnet launch. और यहाँ पे अगर इस वाले लाइन को देखो तो फ्रेंड यहाँ पे है B T F S two point O mainnet launch will be launched on February twenty two. फिर यहाँ पे है from February fifteen B T F S airdrop rewards will no longer be airdropped to existing Tron addresses but rather to B T T C address automatically. तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये कहना है कि जो भी पहले एयर ड्रॉप वगैरह रिवार्ड थी जो कि आपको एड्रेस होती थी ट्रॉन में, तो वो अब ट्रॉन में ना होके bttc जो है जिसकी जो कि नया वाला आपको बिटोरेंट चेन है वहाँ पे आपको एड्रेस कर दिया जाएगा और ये ऑटोमेटिकली हो जाएगी। और ये जो मेननेट है two point O B T F S, ये जो है आपको फरवरी 22 को लॉन्च वगैरह कर दिया जाएगा। इस तरह से ये वाली जो अपडेट थी एक नई अपडेट थी। तो फ्रेंड्स लगभग जो अपडेट्स है मैंने आपको शेयर कर दिया है, तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए और जैसे ही zebpay पे कुछ अदर अपडेट्स मिलती है मैं आपको ज़रूर अपडेट कर दूंगा।